Hello everyone, आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि railway का ECR division में जो अभी apprentice का document verification चल रहा है वो कहां पर होगा, आपको कैसे जाना है, क्या के document लेके जाना है, कितने वे जाना है, यह सारी जानकाड़ी हम लोग इस वीडियो में जानेंगे लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो एक बार like के बटन जरूर दबा दिजेगा और अगर कुछ भी जानकाड़ी आपको इसके अलावा भी चाहिए, तो आप एक बार comment box में comment कर दिजेगा आपको जरूर उसकी साहता की जाएगी, तो आए इस वीडियो गो श्टार्ट करते हैं तो अभी जो आप इस वीडियो में देखेंगे, जो NC गोस सामुदाइक भवन जो आपको बुलाया गया है वो कहां पर है, वो सिर्फ आपके दानापूर स्टेशन से मुश्कल से 5-10 कदम की दूड़ी पर है तो आपको कहीं नहीं जाना है, सिर्फ दानापूर इस्टेशन पर पहुँचना है, किसी भी थ्रूप चाहे आप आप ओटो से पहुँचे, बस से पहुँचे या ट्रें से पहुँचे अगर आप दूर से आ रहे हैं तो आप दानापूर का इस्टेशन डारेक्ट पहुंग आ सकते हैं ट्रेन के माध्यम से ओटो सो भी आ सकते हैं वहाँ आने के बाद आपको कहीं जाना नहीं है बस बगल में ही आपका NC Coast का सामुदाइक भवना यहीं पर बुलाया गया है और यह सुभा में ही 10 बिएस से ही खुला वरा रहता है यहाँ पे बैटने के सुविधा भी दीके ही अंदर में छेर लगा दिये गए हैं जैसे ही आपका number आता है, serial watch बुलाया जाता है और आपको परपसे परदा attendance करवाया जाता है, attendance करवाने के ठीक 10-15 मिनिट के बाद जैसे ही आपका पूड़ा हो जाता है, तो आपको जो कहा गया है apprentice के site पे 100% fulfill करके लाने के लिए उसका verify करवाया जाता है, यानि आपने जो जो document उसमें apply किये हैं, वो सारे document को आपको ले के जाना है, उसके अलावा extra कोई भी document ले करके नहीं जाना है, वही document चेक होगा, अगर आपने उसमें पुराना OBC certificate डाला है तो आपको वही ले के जाना है, नए कि कोई आउसकता नहीं है, और एक बाद ध्यान से सुन लिजे, medical certificate बनेगा, जो आपको next day hospital में बुलाए गया है, उसके बाद ही आपका वो बन जाएगा, इसके अलावा आप एक भी certificate जो extra होता है, वो घर से नाल है, इसमें सिर्फ आपको 10th का mark seat, ITI का mark seat, OBC certificate या SCST candidate है तो वो certificate और इसके अलावा कोई भी certificate लाने की कोई हो सकता नहीं है, बहुत लोग ऐसे भी हैं जो कि घर से ही medical certificate बना के लेकर के आच चुके हैं, medical fitness, OBC नया पुराना दोनों, तो आपको जो OBC अप अप्लाई किये वे थे, वही OBC आपको लेकर के आना है, ना कि नया OBC को आपको लेकर के आना है, या SCST वाले को नया वाला लेकर के आना है, ध् जो staff है, HDFC का, hand to hand आपका account खोल दिया आता है, passbook, debit card, net banking, check, सारा सुविधा आपको वहीं पर दे दिया आता है, जैसे ही आप उसको पूरा किल जिएगा, account खोलने के बाद, तुरंद आपको एक अलग table पे भीजा जाएगा, जिस table पे computer के थुरू आपके mail पे, जो है contract इसू किया जागा, और उस contract को sign करने का time जो आपको है, वो 15 दिन का time दिया आता है, यानि कि आपको 15 दिन के अंदर में उस contract को sign कर देना है, यानि कुल मिला के देखा जाए, तो आपको 15 दिन के अंदर ही आपको joining कर दिया, करवा दिया जाएगा, तो आप इसके लिए ready होकर के भी पहले से ही ठीक है और अगर आपको इसके अलावा कोई भी जानगाड़ी इस वीडियो में चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखे तो उसके बाद आपको पूरी जानगाड़ी इसमें दी जाएगी कि अगर आपको कोई और कोई डाउट है तो प्लीज इसमें डाउट म तब तक के लिए धन्यवाद